ये हैं अमेठी की अंजना यादव, जिने लोग आज ड्रॉन दीदी के नाम से जानते हैं। कभी एक साधरन घरेलू महिलाओं की पहचान रखने वाली अंजना, आज अपनी महनत और लगन से राश्ट्रिय स्तर पर एक मिसाल बन चुकी है। जी हां, अमेठी जिले के शुकुल बाजार ब्लॉक के ग्यारसपुर गाउ की रहने वाली अंजना ने अपनी पहचान स्वैम सहता समू के माध्यम से बनाई है। और अब उन्हें स्वतंतरता दिवस समारों में भाग लेने के लिए दिल्ली से आमंतरन मिला है। अंजना ने एमे तक की पड़ाई की है और अपने गाउ में महिलाओं के बीच एक प्रेणा स्तोत बन चुकी है। मोदी ने किया जिन्होंने 11 मार्च को अंजना से बात की और उनके कार्यों की सरहना की। सरकार की और से अंजना को ड्रोन, ए- रिक्षा, जनरेटर और दवा छड़काव की अत्याधुनिक मशीने निशुल्क दी गई। इनकी मदद से अंजना किसानों के खेतों में दवा छड़काव का काम करती हैं, जिससे न सिर्फ किसानों को फायदा हो रहा है, बलकि अंजना भी एक सफल उद्यमी बनकर उभर रही है। आपको बता दे, अंजना का संगश और उनकी महनत की कहानी किसी प्रेड़ना से कम नहीं है। वे बताती हैं कि पहले उनके परिवार को काफी कटनाईों का सामना करना पड़ा, लेकिन आज भे अपने शेत्र में बदलाव का प्रतीक बन चुकी है। अंजना का मानना है कि अगर महिलाएं भी अपनी सीमाओं से बाहर निकले और अपनी पहचान बनानी की कोशिश करें तो सरकार और समाज का पूरा सयोग मिलेगा। क्या नाम है और किस जिले की हैं और कौन सा समू है आपका। मेरा नाम अंजना यादा हुए मैं दिस्टिक अमेठी जराम गयास पूर सुकुल बजाथ और मेरे समू का नाम है राधी राधी स्वयम साहता समू है। यह बताएगे ड्रोन दिदी के नाम से आप मशूर हैं और आपको दिल्ली से बुलावा आया है। जानकारी मिली या मेठी द्वारा? जी सर्क नेरे संब्स फाइदा है जिए द्रोन दिदी के लिए बुलावा आया है और बहुत अच्छा लग राया है। ने तो कितना फाइदा है इससे ड्रोन दिदी से बनने से। बहुत हादा है सर, नाम मिला पहचाल मिली और सब लोग जानने लगे हैं मुझे ड्रोन दीदी के नाम से और इंकम भी हो रही है, मुझी से, मेरा नाम मुझी अमेठी प्रशाशन को कैसे धन्यवाद दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी कि मुझे चुना गया इसके लिए अंजना का कहना है कि अब वे दिल्ली में स्वतंत्रता दिवस समारों का हिस्सा बनने जा रही है, जो उनके लिए एक बड़ा सम्मान है उनका सपना है कि वे और भी महिलाओं को शसक्त बनाएं और देश के विकास में अपना योगदान दें लोकल एटीन के लिए अमेठी से आदित्य कृष्ण की रिपोर्ट